Hello everyone, welcome to Yes Academy. आज इस वीडियो में ओबीसी आरक्षण का जो मामला कोर्ट में चल रहा है उसी को लेकर मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान ने एक घोषणा की है, यानी फैसला लिया है कि मध्य प्रदेश पिछड़ा वर्ग को यानी OBC को 27% आरक्षण दो दे के रहूंगा, यानी वो घोषणा किए हैं। आप लोग ये न्यूज़ है, आज ही धार में महाराजा भोज के प्रतिमा का अनावरण कर रहे थे, उस समय ये बात कही है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने। तो चलिए जानते हैं कि यह फैसला क्या है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने क्या बोला है और यह कोर्ट में फैसला कब, क्या कोर्ट का फैसला क्या है, अभी कोर्ट का फैसला क्या चल रहा है। तो चलिए देखते हैं। पहले आप लोग को बता दूं, ये मध्य प्रदेश शिवराज सिंह चौहान जो अभी धार में भोज महाराजा भोज की प्रतिमा का अनावरण कर रहे थे, उस समय यह बात कही कि मध्य प्रदेश पिछड़ा वर्ग आयोग को सत्ताईस परसेंट सॉरी परसेंट आरक्षण दूंगा। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज कहा है कि वह अनारक्षित जातियों के गरीबी उम्मीदवारों को सरकारी नौकरी में दस परसेंट यानी EWS के लिए दस परसेंट, OBC के लिए सत्ताईस परसेंट आरक्षण देने की बात कही है। किसमें? EWS के लिए दस परसेंट और OBC के लिए दस सत्ताईस परसेंट आरक्षण देने की बात कही है। वही सत्ताईस परसेंट जो आरक्षण है ओबीसी का मामला, ये हाई कोर्ट में विचाराधीन है, हाई कोर्ट में केस चल रही है, अभी उसको पेंडिंग चल रही है। अब देखो कोर्ट का फैसला क्या निकल के आता है। बात करूँ EWS के लिए कि इस जो मामला उठाया गया था सत्ताईस परसेंट का, यह जब कमलनाथ सरकार थी तभी यह पिटीशन दायर हो गया था, वही कांग्रेस सरकार ही है सत्ताईस परसेंट आरक्षण देने की बात कही थी सबसे पहले। आप लोग को इन बात को जरूर ध्यान रखना है। तो कोर्ट का फैसला क्या है, कोर्ट का फैसला जान लेते हैं कि अब कोर्ट का फैसला क्या रहने वाला है। सबसे पहले बात करूं मध्य प्रदेश पिछड़ा वर्ग आयोग सत्ताईस परसेंट जो आरक्षण चल रहा है, शिवराज सिंह ने बोला है कि आरक्षण देकर रहूंगा। अब कोर्ट के फैसले क्या होता है, सरकार इस पर क्या बात करती है, क्या अपना पक्ष रखती है और कोर्ट क्या बोलता है इसके ऊपर, तो उसके बाद अब कोर्ट पर निर्भर करता है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह धार में धार ने धार में कहा है कि सरकारी नौकरियों में पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवारों को सत्ताईस परसेंट सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण दिया जाएगा। उल्लेखनीय है कि पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने अपने शासनकाल में पिछड़ा वर्ग को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देने का प्रावधान किया था। जैसे मैंने पहले बता चुका कि कमलनाथ सरकार जब आई थी तभी ये सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देने की बात कही गई थी। इसके खिलाफ हाईकोर्ट में कई याचिकाएं दाखिल हैं। सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण के खिलाफ कई याचिकाएं दायर हैं, जिसकी सुनवाई प्रक्रिया लगातार जारी है, यानी डे बाय डे इसकी जो सुनवाई प्रक्रिया है वो चल रही है। इसकी नई डेट अभी जारी की गई है, समथिंग मेरे को याद नहीं है कन्फर्म कि कब है, लेकिन आप लोग को याद देख लेना है कब इसकी डेट सुनवाई है। जहाँ तक पच्चीस रखी गई है, पच्चीस अभी पच्चीस मार्च रखी गई इसकी अगली सुनवाई डेट रखी गई है, जो हाई कोर्ट में आरक्षण चल रहा है। अब देखो इस पर कोर्ट का फैसला क्या आता है, सरकार अपनी पक्ष क्या रखती है और कोर्ट इस पर, पर क्या फैसला सुनाता है। क्योंकि जो इंदिरा साहनी मामला है, जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था, उसमें किसी किसी राज्य का किसी राज्य का पचास परसेंट से आरक्षण ज़्यादा नहीं होना चाहिए। टोटल आरक्षण जो होना चाहिए सभी कैटेगरी का मिला के पचास परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। देखो मध्य प्रदेश में ज़्यादा हो रहा है, सिक्सटी सेवन परसेंट हो जा रहा है, सभी को मिला S T S C O B C और EWS को मिला के सिक्सटी सेवन समथिंग या फिफ्टी थ्री का समथिंग हो जा रहा है। आप लोग ध्यान दीजिए कि इस पर क्या फैसला निकाला। जैसे ही कुछ अपडेट होता है तो आप लोग इस चैनल पर बता, बता दिया जाएगा। चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।